हेलो एवरीवन, आज हम बात करने जा रहे हैं उन टू digit नंबर को मल्टीप्लाई करने की या थ्री digit नंबर को मल्टीप्लाई करने की शॉर्ट ट्रिक। गाइस, स्केयरिंग की बहुत सारी वीडियोस आपको पहले ही अवेलेबल करा चुकी हूँ, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, ऊपर आई बटन में भी उनका लिंक दे दिया गया है, आप वहां से भी चेकआउट कर सकते हैं। तो आइए आज की ट्रिक सीखते हैं। 93 को फॉर एग्जांपल हमें 97 से मल्टीप्लाई करना है। गाइस, हम सबसे पहले क्या लेंगे, बेस फाइंड आउट करेंगे। चूंकि ये 100 के आसपास के डिजिट्स हैं इसलिए हम 100 बेस लेंगे। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, 93 को हमें 100 से सब्ट्रैक्ट करना है और उसके सामने उसका डिफरेंस लिख देना है। फॉर एग्जांपल 100 माइनस 93 और 7 उसके सामने लिख देना है। Then we will take another number 97, 97 को उसके नीचे लिख लीजिए 93 के, and then 100 minus 97 that is equal to 3। Now अब हमें क्या करना है, 93 माइनस थ्री कर देना है और यहाँ पे लिख देना है 90। एंड नाउ हमें 7 को मल्टीप्लाई करना है 3 से, तो यहाँ पे लिख दीजिए 21। Guys, that is our answer, 9021 is our answer. Guys, हमने क्या किया है, पहले बेस लिया है, बेस में से फर्स्ट नंबर को सब्ट्रैक्ट करके उसका डिफरेंस उसके सामने लिख दिया है। देन बेस में से सेकंड नंबर को सब्ट्रैक्ट करके उसका आंसर हमने सामने ले लिया है। उसके बाद हमने क्या किया है, 93 को क्रॉस में सब्ट्रैक्ट करना है, आपको सब्ट्रैक्ट करना है। 93 minus three that is equal to 90। Guys, आप 97 माइनस 7 करेंगे तो भी 90 आएगा, तो आप कोई भी ले सकते हैं, इनमें आंसर सेम आएगा। Then we have to multiply 7 multiply by 3 that is equal to 21, 9021 हमारा आंसर होगा। तो गाइस, इसमें हमने two one two two places answer लेना है क्योंकि हमारे बेस में जो है वो टू टू जीरोस हैं, इसलिए हम यहाँ पे टू प्लेसेस लेंगे। अगर थ्री प्लेसेस में हमारा आंसर आता है तो हम, हम उनकी एक कैरी फॉरवर्ड करके इस 90 में ऐड कर देंगे। गाइस, नेक्स्ट है, हम एक और एग्जांपल के थ्रू मैं आपको इसका आंसर, इस ट्रिक को थोड़ा और क्लियर करूंगी। सेकेंड ट्रिक में हम क्या करेंगे, हमें दो नंबर लिए हैं, 86 को 98 से मल्टीप्लाई करना है। 86 को 98 से मल्टीप्लाई करने के लिए हम सबसे पहले बेस लेंगे, दैट इज इक्वल टू 100। हम फर्स्ट नंबर यहाँ पे लिख देंगे 86, 86, 100 minus 86 that is equal to 14, उसके सामने लिखा। Then take another number 98, 100 minus 98 that is equal to 2।
टू लिख दिया। अब गाइस अब हमें क्या करना है, हमें करना है 86 minus two, 86 minus two that is equal to 84 and यहाँ पर हमने लिखना है 14 मल्टीप्लाई बाय 2, 14 टू ज़ा 28। तो गाइस नेक्स्ट हमारा आंसर है 8428। बहुत ही इजी सी ट्रिक है गाइस, होप आई होप आपको ट्रिक क्लियर हो गई होगी। अब हम बड़े नंबर्स के साथ इस ट्रिक को अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। अब मैंने थ्री digit नंबर लिए हैं, 992 को आपको मल्टीप्लाई करना है 988 से। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें जो बेस होगा वो हमारा 1000 होगा। बेस कितना होगा, 1000, क्योंकि ये 1000 के आसपास की डिजिट्स हैं। हम सबसे पहले क्या करेंगे, फर्स्ट digit लिख लेंगे, फर्स्ट नंबर लिख लेंगे 992, उसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे 1000 में से, तो हमारा आंसर आएगा 8, उसके सामने लिखा। देन सेकंड नंबर 988 को हमने लिया है एंड गाइस 1000 में से उसको माइनस करके हमारा क्या आएगा, 12। तो अब, अब हमें क्या करना है, 992 माइनस 12 कर लीजिए, चाहे आप 988 माइनस 8 कर लीजिए, आंसर हमारा 980 ही आएगा दोनों सिचुएशंस में। तो इधर हमने क्या करना है, 8 को मल्टीप्लाई करना है 12 से, 12 multiply by 8 that is equal to 96। Guys एक बात यहाँ पे ध्यान रखने वाली है, क्योंकि हमारे बेस में 3 जीरोस हैं तो हमारा ये आंसर 3 प्लेसेस होना चाहिए, तो हम यहाँ पे एक जीरो ऐड करेंगे क्योंकि हमें 3 प्लेसेस में आंसर चाहिए, because there are 3 zeros in our base. तो हमारा गाइस फाइनल आंसर होगा 980096 is our final answer. I hope guys आपको ट्रिक बहुत ही इजी लगी होगी, बहुत क्लियर हो गई होगी। तो गाइज आप मेरे वीडियोस को लाइक करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आई होप ये ट्रिक्स आपके लिए बेनिफिशियल है। Okay, bye bye, thank you for watching.